मशहूर कवि Ashish Anal जी, जिन्हें आप सभी लोग सुनते होंगे, लेकिन अब कुछ बदले बदले से हो गए हैं। क्यों बदले से बद, हो गए हैं ये आज जानेंगे, क्योंकि आपकी विधाएं अलग अलग तरीके की हो गई हैं और वो लोगों को पसंद आ रही हैं। आशीष जी, ऐसा क्यों हुआ?
कुछ नहीं पंकज भैया, कोरोना काल के बाद से मुझे ऐसा लगा कि मैं मैं जाना जाता हूँ, जैसा आपने कहा कि मैं वीर रस के नाम से जाना जाता हूँ, तो निश्चित रूप से। लेकिन पहली बात तो ये, मैं अपने बारे में बहुत मंचों पे भी कहता हूँ कि मैं अपने आप को कवि तो कहीं से नहीं मानता। मैं भावनाओं का गायक हूँ और वो बहुत मन से मैं गाने की कोशिश करता हूँ। और ख़ास तौर से लिखता मैं पहले से था। बेनज़ीर की होली एक मेरी कविता आज से पच्चीस साल पहले ऐसी हुई कि अगर viral युग में होती तो पता नहीं कितने करोड़ उसके व्यू हो जाते।
कुछ सुना दीजिए।
अरे वो तो वो कविता मैंने पढ़ी नहीं जिस दिन से बेनज़ीर जी गई, वो बेनज़ीर भुट्टो, और वो उसकी परिकल्पना ये थी कि एक सिचुएशन पैरोडी थी कि कश्मीर बॉर्डर पे, हिंदुस्तान के बॉर्डर पे कवि सम्मेलन होता है, उसकी अध्यक्षता चीफ गेस्ट उसमें बेनज़ीर भुट्टो करती हैं, देश के तमाम कवि उनसे होली खेलते हैं। तो इस तरीके की वो अपने अपने तरीके से, तो पैरोडी थी सारे कवियों की, बहुत मशहूर थी वो पैरोडी। मतलब उसने मेरे ऊपर प्रश्न चिन्ह लगा दिया था कि वीर रस का कवि है या हास्य का कवि है। तो लेकिन फिर उसके बाद मैं वीर रस की उसमें आगे बढ़ता चला गया। लेकिन कोरोना काल के बाद मुझे लगा कि नहीं यार, मैं वीर रस के नाम से जाना जाता हूँ, बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर उस माँ शारदे ने मेरे ऊपर ये कृपा कर रखी है कि मैं शायद कुछ और भी कर सकता हूँ, तो मुझे प्रयास करना चाहिए। फिर मुझे लगा कि नहीं, कोरोना के बाद से अब मैं मंच पर वो रस पढ़ूंगा, सिर्फ वीर रस नहीं, वो रस पढ़ूंगा जो मेरी जनता को, इस नीरस जनता को थोड़ा सा रस दे दे। मुझे लगेगा मैंने अपना काम पूरी शिद्दत से, पूरी पवित्रता से पंकज भाई कर लिया।
कोविड के बाद जो आपने वो रस लोगों को रसपान कराया, वो आज दर्शकों को भी कुछ हो जाए।
मैं चार चार लाइनों में दो चीज़ें सुना देता हूँ। एक गीत जो कोरोना के बाद बहुत पसंद किया गया, उसका एक बंद सुना देता हूँ कि माना जरा उदासी थी, धरा खुशी की प्यासी थी, रीता रीता हर घट था, सूना हर एक पन घट था, एक पल को मन कैद भी था, अगले पल मुस्तैद भी था, बोला क्यों कर है डरता, काल चक्र यूं ही चलता, कभी रुकी ना सुई समय की, कभी रुकी ना सुई समय की, ये तो यूं ही घूमेगी, फिर से बादल बरसेगा, फिर से धरती झूमेगी, फिर से बादल बरसेगा, फिर एक बंद उसका मेरा बहुत प्रिय है, वो सुनाता हूँ।
कि माना रूठी आज बहारें। मैं आज भी वीर रस ही पढ़ रहा हूँ, क्यों? इसमें क्या है? आपका ये मुस्कुराता हुआ चेहरा जो मुझे बड़ी चैतन्यता से देख रहा है वो क्या है? वो एक उत्साह है, और वीर रस का स्थायी भाव ही उत्साह है। कि माना रूठी आज बहारें उन्हें मना कर लाएंगे, शूल भरी राहें हैं तो क्या इन पे फूल बिछाएंगे, डोर हौसलों वाली अपने हाथों से ना छूटेगी, कुछ सपने टूटे हैं तो क्या हिम्मत कभी ना टूटेगी, हारेगी हर एक साजिश और चरण हमारे चूमेगी, फिर से बादल बरसेगा फिर से। तो लोगों ने बहुत पसंद किया, तो मुझे लगा नहीं मुझे कुछ और। अभी परसों मैं कानपुर अग्रवाल समाज के एक कार्यक्रम में था और जो लोग जानते थे उन्होंने मुझसे कह दिया कि कुछ उसमें से सुना दीजिए, तो मैं एक दो छंद में उसमें से ज़िंदगी उन्वान है, ये कोशिश मेरी ये है इक्यावन छंदों का, इन घनाक्षरी छंदों का एक गीत हो, तो मैं उस प्रयास पे हूँ। मैं थोड़ा सा उसमें से सुना देता हूँ कि कभी जन्म मृत्यु वाला खेल लगती है, कभी धड़कन और कभी श्वास लगी जिंदगी, कभी वेदना में आंसुओं के संग डूबी मिली और कभी आस पर आस लगी जिंदगी, कभी उर्मिला सा वनवास महलों में जिया, कभी सिया वाला वनवास लगी जिंदगी, पग पग खुद से ही जूझते हुए मुझे तो खुद को ही जीने का प्रयास लगी जिंदगी, इसे प्रेम में मरना चाहा मरना चाहा इसे प्रेम में हमसे मरी न जिंदगी, इतने साल जिए हम फिर भी पल्ले पड़ी न जिंदगी पल्ले। तो बस इस तरीके से आज एक अलग तरीके से मस्तियाँ लेने का मन होता है, तो लगता है मुझे जनता के सामने ये भी सुनाना चाहिए।
बिल्कुल, तो देखा आपने आशीष अनल जी को किस जिंदा दिली, और कहते हैं ना जिंदगी जो जीता है वो हमेशा खुशनुमा माहौल में रहता है, और आप लाखों लाख लोगों को जिंदा दिल बनाते हैं। क्यों बनाते हैं ये आपने सुना, कैसे अपने को बदला और कैसे लोगों की, चूंकि कोविड काल के बाद फिर से एक नई जिंदगी लोगों को नसीब हुई थी और उसके बाद की आपकी कविता बहुत फेमस हुई थी। हम उम्मीद करेंगे कि यूं ही आप कविता लोगों को सुनाते रहें और भारत ही नहीं विदेशों में भी छाते रहें। आशीष जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। sitapur से eye india के लिए डॉक्टर पंकज सिंह गौर।
सबने खूब मन से पढ़ा। कुशल पहली बार आया था, स्वयं पहली बार आया था, ये दो नए नाम थे, उन्होंने भी आपका दिल छुआ। वो तो मोहिनी है ही है। और अब ऐसा करना ये यार तुम लोगों ने पानी आने नहीं दिया, मतलब तुम लोगों ने क्या मंच के कवियों ने नहीं आने दिया। अब तुम भी पियो, इधर भी भेजो और मेरे पास भी भेजो। क्या था अभी तक मुझे मेरा गला सूखता था, मुंह सूखता था, तो मैं उधर मुड़ के देख लेता था।
अब ऐसी व्यवस्था है नहीं, मुझे आपको देख के कविता पढ़नी है, तो मैं कोशिश करूंगा, तो इसलिए पानी भिजवा दिया जाए ताकि मैं पीता रह सकूं। और जब वो आई, वो जादू तो करती हैं, अरे रुक जा, ये सारे काम आते हैं मुझे, मैं इतनी देर से वरिष्ठों की तरह बैठा हूं बस, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं था, ये जानते हैं मेरे दर्शक। वो आई तो मतलब मालूम हमारे बाबूजी और ये वो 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 बाबूजी मैं खड़ा, अब आपका बेटा खड़ा है, और मैं इनसे कहना चाहता हूं कि बुढ़ापे की अदाओं को कोई मासूम क्या समझे, बुढ़ापे की अदाओं को कोई मासूम क्या समझे, यहीं आकर के मंजिल का पता मालूम होता है। बुढ़ापे और जवानी में बस इतना फर्क होता है, वो कश्ती पार होती है, ये बेड़ा गर्क होता है। और जब वो आई तो उन्होंने क्या लहरा के पढ़ा और आप क्या जागृत हुए। तो मुझे क्यों लगा कि कैसे आप जागृत हुए, जहां मेरी नजर पहुंची मैं देखता हूं आपकी पहुंचती है नहीं, कि कैसी। अच्छा उसको भी सुना, सुदीप को भी सुना, तो थोड़ा सा असर दोनों का आया कि कैसी जादूगरी हो गई देखिए, कि कैसी जादू। ये यादव जो कह रहा ना मैं hundred percent I S I brand हूं, पक्का है, और ये इस बात से सिद्ध करता है। इसे पता था कि अंत में बामन का लड़का ही काम आता है। कि कैसी जादूगरी हो गई देखिए, कैसी जादूगरी हो गई देखिए, गागरी रस भरी हो गई देखिए, कैसी जादूगरी हो गई देख रहे हो तो, तो जहां मैं जानता हूं आप खुद उछल पड़ोगे कि कैसी जादूगरी हो गई देखिए, गागरी रस भरी हो गई देखिए, उनकी साड़ी का रंग ये हरा देख कर, उनकी साड़ी का रंग ये हरा देख कर, उनकी साड़ी का रंग ये हरा देख कर, सबकी तबीयत हरी हो गई देखिए, कैसी जादूगरी हो गई देखिए। चार पंक्तियां मस्ती की और सुन लीजिए। मैं बिल्कुल बस दस पंद्रह मिनट में आपके बीच में हूँ, मेरी भी जिम्मेदारी है। चार पंक्तियां योगी जी को लेके सबने बहुत सुनाया, चार पंक्तियां मैं भी सुना देता हूँ कि चारों ओर से मनुष्य घिरता विपत्ति में तो, कि चारों ओर से मनुष्य घिरता विपत्ति में तो उससे सिर्फ काशी और काबा याद आते हैं। कि चारों ओर से मनुष्य घिरता विपत्ति में तो उसे सिर्फ काशी और काबा याद आते हैं। जाने कहाँ छुप गए गायक जो गा रहे थे, बतलावा यूपी में है काबा याद आते हैं। जाने कहाँ छुप गए गायक जो गा रहे थे, बतलावा यूपी में है काबा याद आते हैं। बैग भर भर के चढ़ाए कल नेताओं पे, आंसुओं में डूबे वो चढ़ावा याद आते हैं। आंसुओं में डूबे वो चढ़ावा याद आते हैं। बुलडोजर कहीं पे भी खड़ा हुआ दिख जाए मुझको तुरंत योगी बाबा।
बस ऐसे ही काम चलता रहता है। आइए मैं एक छोटी सी कविता सुनाता हूँ, उसके बाद अगर आप तीन चार मिनट का मन दे देंगे तो आज आपको वो सुनाना चाहता हूँ जो हिंदुस्तान में किसी भी कवि सम्मेलन में नहीं सुना। एक कविता सुन लीजिए, आपके मन की सुना देता हूँ, जो मेरी जुबान पे चढ़ी है रोज मैं पढ़ रहा हूँ। एक कविता सुना देता हूँ। एक एक कविता पढ़ता हूँ सैनिकों के सम्मान में। वो सैनिक वहां खड़े हैं तो हम और आप यहां बैठ के उत्सव मना रहे हैं। छह पंक्तियां मैं सुनाने जा रहा हूं, शुरुआत कर रहा हूं। सिर्फ मेरे कहने पर मेरा मन रखने के लिए आप ताली बजा दीजिएगा, ताकि वो सैनिक जहां भी खड़े उन्हें एक सेहरन सी हो, एक थरथराहट हो, उन्हें लगे कि मेरा देश देखो रात के दो बजे भी मुझे याद कर रहा है। उसके बाद मैं आपसे दावा करता हूं, वादा करता हूं, अगर कवि सम्मेलन में आए हो और चौबीस घंटे में एक बार दिल में हिंदुस्तान धड़कता होगा तो अपनी कुर्सियों से उछल जाओगे। वो सुनाऊंगा मैं। सुनिए बस छह पंक्तियां मन बनाने के लिए, आपका अगर साथ मिल जाएगा तो मुझे ज्यादा अच्छा लगेगा। कि मेरा है प्रणाम उस आन बान को, कि मेरा है प्रणाम उस आन बान को, मेरा है प्रणाम उस आन बान को, यानी मेरे सैनिक के स्वाभिमान को, मेरा है प्रणाम उस आन बान को, यानी मेरे सैनिक के स्वाभिमान को। ना तो दिन रैन देखे ना ही सुबह शाम, ना तो दिन रैन देखे ना ही सुबह शाम, तन मन कर दिया देश के ही नाम। तन मन एक तुकाराम मुंबले नहीं होता तो कसाव को जिंदा पकड़ नहीं पाते हम। कि तन मन कर दिया देश के ही नाम, तन मन कर दिया देश के ही नाम, मौत को भी जो बना के रख दे गुलाम, मौत को भी जो बना के रख दे गुलाम, धरती की ऐसी हर वर्दी को सलाम, धरती की ऐसी हर वर्दी को सलाम, बन गए भारती की आंखों का वो नूर, बन गए भारती की आंखों का वो नूर, सैनिक नहीं है ये है देश का गुरूर, सैनिक नहीं है ये है देश का गुरूर, सैनिक नहीं है ये है देश। अब रोकना तालियां, और देखता हूं अगर सैनिकों के लिए ताली नहीं बजा पाते हो तो फिर किसके लिए बजाओगे। कोशिश मैं करता हूं कि आपको हिंदुस्तान जिला सकूं, लेकिन देखना मैं भी चाहता हूं, देर से आया हूं, आपके अंदर कितनी क्षमता बची, कितनी शक्ति बची। कि सैनिक नहीं है ये है देश का गुरूर, सैनिक नहीं। मैं गंगानगर था, पाकिस्तान बॉर्डर, हिंदुस्तान पाकिस्तान बॉर्डर। मैं कविता पढ़ के नीचे आया तो मुझसे कहा गया, एक व्यक्ति ने पूछा कि आशीष भाई सैनिक तो वो भी लड़ रहे हैं, सैनिक आपके लड़ रहे हैं, ऐसा फर्क कौन सा है आपके और सैनिक में, उसके सैनिक में, जिससे आपके सैनिक बहुत बड़े हो जाते हैं। अब आपका बेटा जवाब देता है, जो मुस्कुराते हुए चेहरे, मुझे नहीं, मैं दो चार छह मिनट हूं, मुझे नहीं पता, मैं शायद आप या तो पहली बार मुझे सुन रहे होंगे या जो भी हो, बस मैं इतना ही कह सकता हूं कि कश्ती का जिम्मेदार फकत नाखुदा नहीं, आप सब मेरे भाई हैं, मेरे परिवार के लोग, कि कश्ती का जिम्मेदार फकत नाखुदा नहीं, कश्ती में बैठने का सलीका भी चाहिए। और दो लाइन मेरे भाई अपने साथ लेके जाना, कहीं राधेश्याम प्रगल्भ जी ने लिखा था, शायद इस कवि सम्मेलन में मैं आपको इससे अच्छी कोई पंक्ति सौंप नहीं सकता जो आपके जीवन का सूत्र बन जाएगी। कि दिन के उजाले में, विजय भैया, दिन के उजाले में ना ऐसा कोई काम करो, नींद जो ना आए तुम्हें रात के अंधेरे में। दिन के उजाले में, और अगली पंक्ति पे अगर मन बन जाए तो ताली बजाना, अच्छी बात पे अगर अच्छी तालियां मिलेंगी तो कवि और अच्छा सुनाने की हिम्मत करेगा। कि दिन के उजाले में ना ऐसा कोई काम करो, नींद जो ना आए तुम्हें रात के अंधेरे में, और रात के अंधेरे में करो ना कोई ऐसा काम, मुंह जो छिपाते फिरो दिन के उजाले में। कि सैनिक नहीं है ये है देश का गुरूर। क्या फर्क है, टूटा हूं लेकिन अब जोड़ना भी आपकी जिम्मेदारी है। कि सैनिक नहीं है ये है देश का गुरूर, सैनिक नहीं है ये है देश का गुरूर, उसमें वो हम में बहुत फर्क है, उसमें वो हम में बहुत फर्क है, सिद्ध करने को काफी एक तर्क है, उसमें वो हम में बहुत फर्क है, सिद्ध करने को काफी एक तर्क है। उसने सैन्य लाशों के भी शीश काटे हैं, उसने सैन्य लाशों के भी शीश काटे हैं, हमने उसकी लाशों को कफन बांटे हैं, हमने उसकी लाशों को कफन बांटे हैं, हमने उसकी लाशों को कफन बांटे हैं। क्योंकि यही तो हमारी पहचान है, क्योंकि यही तो हमारी पहचान है, इसलिए हिंदुस्तान हिंदुस्तान है, इसलिए हिंदुस्तान हिंदुस्तान है। हमसा मिलेगा नहीं सानी दूर दूर, हमसा मिलेगा नहीं। और इतना शांत मंच पे कभी मैंने नहीं देखा। अगर मैंने तो मतलब उन कविताओं तक पे ताली बजाई जिनकी कविता मुझे समझ में भी नहीं आई। कि सैनिक नहीं है ये है देश का गुरूर, सैनिक नहीं है ये है देश का गुरूर, उसमें वो हम में बहुत फर्क है, सिद्ध करने को काफी एक तर्क है। उसने सैन्य लाशों के भी शीश काटे हैं, हमने उसकी लाशों को कफन बांटे हैं, हमने उसकी लाशों को कफन बांटे हैं। क्योंकि यही तो हमारी पहचान है, क्योंकि यही तो हमारी पहचान है, इसलिए हिंदुस्तान हिंदुस्तान है, इसलिए हिंदुस्तान हिंदुस्तान है। हमसा मिलेगा नहीं सानी दूर दूर, हमसा मिलेगा नहीं सानी दूर दूर, सैनिक नहीं है ये है देश का गुरूर, सैनिक नहीं है ये है देश का। आपका मन हो तो पांच सात मिनट में और दे सकता हूं। और ये जो पढ़ के गया शशिकांत, कैसे हिम्मत होती है, वो संकल्प उठता कैसे है। हम पे आरोप लगता है हम आदरणीय, हम चीख चिल्लाहट के कवि, हम चीखते हैं चिल्लाते हैं। स्वीकार करते हुए जो रोज मंच पे पढ़ता हूँ आप तक पहुंचा रहा हूँ। आपके बेटे की लाचारी क्या थी कि चाहे बोलो चीख रहा हूं या बोलो चिल्लाता हूं, कि चाहे बोलो चीख रहा हूं या बोलो चिल्लाता हूं, चाहे बोलो चीख चीख करके ताली बजवाता हूं, कोई कुछ भी बोले इससे मुझको फर्क नहीं होता, क्योंकि जब तक स्वर्ग धरा का सचमुच स्वर्ग नहीं होता तब तक यूं ही चीखूंगा, तब तक यूं ही चिल्लाऊंगा, तब तक यूं ही चीखूंगा, तब तक यूं ही चिल्लाऊंगा, भारत मां की पीड़ा आंसू व्यथा वेदना गाऊंगा। अंतस में भूषण जागा लेकिन जाल बन बैठी है, काली कर कर वाल उठा कर महाकाल बन बैठी है। इसीलिए मेरे गीतों के तेवर थोड़े तीखे हैं, इसीलिए मेरे गीतों के, इसीलिए मेरे गीतों के, इसीलिए मेरे गीतों के तेवर थोड़े तीखे हैं। तुम कविता मानो तो कविता वरना केवल चीखे हैं, तुम कविता मानो तो कविता वरना केवल चीखे हैं, तुम कविता मानो तो कविता वरना, बहुत बहुत आभार आपका कि तुम कविता मानो तो कविता वरना केवल चीखे हैं। मैं दर्दीले गीतों में भाषा श्रृंगार न भर पाया। मैं ये तो नहीं वादा करता, दावा करता कि मैं आपकी कविता की प्यास बुझा दूंगा, लेकिन दो बूंद ही सही मैं आपको देने की कोशिश जरूर करूंगा। इस उम्मीद से पढ़ता हूं कि चाहे बोलो चीख रहा हूं या बोलो चिल्लाता हूं, चाहे बोलो चीख चीख करके ताली बजवाता हूं, कोई कुछ भी बोले इससे मुझको फर्क नहीं होता, क्योंकि जब तक स्वर्ग धरा का सचमुच स्वर्ग नहीं होता। तुम कविता मानो तो कविता वरना केवल चीखे हैं। मैं दर्दीले गीतों में भाषा श्रृंगार न भर पाया। कि मैं दर्दीले गीतों और कविता सुना रहा हूं तो कविता जैसी दाद भी आनी चाहिए कि मैं दर्दीले गीतों में भाषा श्रृंगार न भर पाया, यमक श्लेष अनुप्रास के चमत्कार न कर पाया। मैं लिखने बैठा तो व्याकरणिक परिभाषा भूल गया, आकताई के आगे कविताई की भाषा भूल गया। जो न कभी भी बिक सकती है मैं ऐसी सच्चाई हूँ, जो न कभी भी बिक सकती है मैं ऐसी सच्चाई हूँ। कहीं गंगभूषण जगनिक हूँ, कहीं छंद वरदाई हूँ। हाथी से कुचला जाए पर कवि की कलम नहीं डरती, कवि की कलम कभी सत्ता को डर कर नमन नहीं करती। मैंने भी कोशिश की है कविता का धर्म निभाने की, भूषण वरदाई दिनकर की परिपाटी अपनाने की। झूठ न बोलूंगा जुबान पर चाहे चोले धरवा दो, अग्नि परीक्षा मेरी कलम की जब जी चाहे करवा दो। गद्दारी करता दिखूं तो मुझ पर नहीं रहम करना। आपका बेटा आपको हक देता है कि गद्दारी करता दिखूं तो गद्दारी करता दिखूं तो गद्दारी करता दिखूं तो मुझ पर नहीं रहम करना। जिस दिन मेरी कलम बिके तुम मेरा शीश कलम करना, जिस दिन मेरी कलम बिके तुम मेरा शीश।
यदि आतंक की आंधी से अनमना ना अपना मन होता, क्यों पढ़ता है कभी, क्यों इस चीख चिल्लाहट की भाषा को उसे अपनी भाषा बनाना पड़ता है।
बहुत बढ़िया आशीष भैया।
कि यदि आतंक की आंधी से अनमना ना अपना मन होता, गीतों में राधा होती, गजलों में वृंदावन होता, क्षत विक्षत भारत ना होता, अधरों की लाली लिखता, क्षत विक्षत भारत ना होता, अधरों की लाली लिखता, अरे लिखता भोर बनारस का मैं शाम अवध वाली लिखता, लिखता भोर बनारस का मैं शाम अवध वाली लिखता। जब धरती पर उग्रवाद का धुआं नहीं छाया होता, तो मेरी कविता में भी आक्रोश नहीं आया होता। यदि आतंकी शिविर न सजते सीमा पर शैतानों के, यदि आतंकी शिविर न सजते सीमा पर शैतानों के, तो उपदेश पढ़ा करते हम गीता और कुरानों के, तो उपदेश पढ़ा करते हम गीता और कुरानों के। होती ना ओंकार कंठ में बस सरगम की लय होती।
आहा,
अब एक पंक्ति पे आपकी तालियां आमंत्रित करता हूं कि होती ना हुंकार कंठ में बस सरगम की लय होती, होती ना हुंकार कंठ में बस सरगम की लय होती, कर मंदिर संग मस्जिद में भी भारत मां की जय होती, कर मंदिर संग मस्जिद में भी।
क्या कह दिया आशीष भैया, वाह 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 वाह, जिंदाबाद।
कि पर कुछ मस्जिद और मदरसे धर्म संयम का भूल गए।
आहा,
कोशिश मैं कर रहा हूं ईमानदारी से, जो लिख सकूं वो सुना सकूं, आपकी ईमानदारी मुझे वापस चाहिए।
बढ़िया आशीष भैया, बहुत अच्छा आशीष भैया,
यदि आतंकी आंधी से अनमना ना अपना मन होता, गीतों में राधा होती, गजलों में वृंदावन होता, क्षत विक्षत भारत ना होता, अधरों की लाली लिखता, लिखता भोर बनारस का मैं शाम अवध वाली लिखता। जब धरती पर उग्रवाद का धुआं नहीं छाया होता, तो मेरी कविता में भी आक्रोश नहीं आया होता। यदि आतंकी शिविर न सजते सीमा पर शैतानों के, तो उपदेश पढ़ा करते हम गीता और कुरानों के। होती ना हुंकार कंठ में बस सरगम की लय होती, कर मंदिर संग मस्जिद में भी भारत माँ की जय होती। पर कुछ मस्जिद और मदरसे धर्म संयम का भूल गए, पर कुछ मस्जिद और मदरसे धर्म संयम का भूल गए, उन्मादी होकर के जेहादी आंधी में झूल गए। कुछ मस्जिद अड्डा बन बैठी है हथियार छुपाने की, कुछ के माइक पे आवाजें हैं इस्लाम बचाने की, ये आवाजें कहती हैं वो अब भी पूर्ण शिक्षित हैं। अपने छोटे भाई शशिकांत को सौंपते हुए आप तक पहुंचाता हूं कि ये आवाजें कहती हैं वो अब भी पूर्ण शिक्षित हैं, ये आवाजें कहती हैं वो अब भी पूर्ण अशिक्षित हैं।
बहुत बढ़िया भाई, वाह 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 वाह।
अरे मुसलमान भारत से ज्यादा बोलो कहां सुरक्षित हैं, मुसलमान भारत से ज्यादा। बहुत बहुत आभार। अंतिम छह पंक्तियां सुन लीजिए,
आशीष भैया बहुत बढ़िया, वाह वाह।
अंतिम छह पंक्तियां सुन लीजिए, मैं जैसा आपका मन होगा मैं कर दूंगा। क्या लेखनी अक्षम थी?
समापन तो उसी का है तिरंगे से।
क्या श्रृंगार जिया नहीं, श्रृंगार लिखा नहीं?
आहा,
आप कहेंगे सुना के दिखाओ, मैं सुना के दिखाऊंगा, लेकिन क्यों नहीं? अगर आ, आप आप ताली बजा रहे हो, आप आपको डाउट है, मैं चार पंक्तियां पढ़ देता हूं, आदरणीय भुवन जी को सौंप देता हूं कि दिल में दीवानगी नहीं होती,
होती।
प्यार में बंदगी नहीं होती।
और ये पंक्ति आपके लिए कि साथ जो आपका नहीं मिलता, जिंदगी जिंदगी नहीं हो। तो ऐसा नहीं लक्ष्य नहीं था, लेकिन लिख नहीं पाया। क्या नहीं लिख पाया, क्यों नहीं लिख पाया, क्यों नहीं सुना पाया, वो मजबूरी हो लाचारी पढ़ता हूं कि ऐसा नहीं कि मुझे लुभाता जुल्फों का साया ना था, कि ऐसा नहीं कि मुझे लुभाता जुल्फों का साया ना था, या यौवन सावन ओढ़े मेरे द्वारे आया ना था।
हाँ हाँ।
मुझको भी प्रेयस की मीठी बातें अच्छी लगती थीं, मुझको भी प्रेयस की मीठी बातें अच्छी लगती थीं, रिमझिम रिमझिम शबनम की बरसातें अच्छी लगती थीं, मेरा भी प्रेयस पर गीत सुनाने का मन करता था, उसकी झील सी आंखों में खो जाने का मन करता था।
है है।
तब मैंने भी बिंदिया काजल और कंगन के गीत लिखे, तब मैंने भी बिंदिया काजल और कंगन के गीत लिखे, यौवन के मद में मदमाते आलिंगन के गीत लिखे। पर जिस दिन से छत छत भारत माता का वेद दिखा, जिसे खंड कहा हमने जब खंड खंड वो देश दिखा, नहीं न लिख पाया कजरारे तेज दुधारे लिख बैठा, नहीं न लिख पाया कजरारे तेज दुधारे लिख बैठा, छूट गई श्रृंगार की भाषा में अंगारे लिख बैठा, छूट गई श्रृंगार की भाषा में अंगारे लिख बैठा, छूट गई। बहुत बहुत आभार। मैं दो बंद, सिर्फ दो बंद में तिरंगे, चूंकि आपकी प्रथा है, मैं दो बंद सुना दूंगा उसके। आठ लाइन में अपने मन की सुनाना चाहता हूं। मैं जानता हूं मेरे कुछ मित्रों को बर्दाश्त नहीं होगा, लेकिन फिर भी
स्वागत। नहीं नहीं, सुनाइए भैया।
एक शायद ये आपके लिए भी एक अच्छी उपलब्धि होगी। जिंदगी शीर्षक से मैं इक्यावन छंदों का एक गीत लिख रहा हूं। मेरा मंच समझ सकता है कि ये एक कठिन काम है।
स्वागत है।
मैं दो छंद उसमें के सुनाता हूं, उसके बाद मैं तिरंगे के दो बंद सुनाता हूं। कि पहले तो बचपन वाली किल, कभी जन्म मृत्यु वाला खेल लगती है अभी, आप सुन लेना, मजा आएगा आपको। कि कभी जन्म मृत्यु वाली, कभी जन्म मृत्यु वाला खेल लगती है, कभी धड़कन और कभी श्वास लगी जिंदगी। जो बुजुर्ग पीढ़ी बैठी है इनके चरणों में रखता हूँ कि कभी जन्म मृत्यु वाला खेल लगती है, कभी धड़कन और कभी श्वास लगी जिंदगी, कभी वेदना में आंसुओं के संग डूबी मिली, कभी वेदना में आंसुओं के संग डूबी मिली, और कभी हास परिहास लगी जिंदगी, और कभी हास परिहास लगी जिंदगी, कभी उर्मिला सा वनवास महलों में जिया, कभी उर्मिला सा वनवास महलों में जिया, कभी सिया वाला वनवास लगी जिंदगी।
हम्म। हम्म।
पग पग खुद से ही जूझते हुए मुझे तो खुद को ही जीने का प्रयास लगी जिंदगी, खुद को ही जीने का प्रयास लगी जिंदगी। अगर मन से बजा ही रहे तो ताल के साथ मिला के बजाओ। खुद को ही जीने का प्रयास लगी जिंदगी, खुद को ही जीने का प्रयास लगी जिंदगी।
है। हाँ।
इसको जैसे मरना चाहा, मरना चाहा इसे प्रेम में, इसे प्रेम में मरना चाहा, हमसे मरी न जिंदगी, इतने साल जिए हम फिर भी पल्ले पड़ी न जिंदगी, पल्ले पड़ी न जिंदगी। दो एक बंद और पल्ले पड़ी। सुनाइए, सुनाओ, मन से सुनाओ, आप भी सुन रहे हो, ताली बजा दो। अच्छा एक बार मेरे लिए। हाँ, बस बस बस। कि पल्ले पड़ी न जिंदगी, पल्ले पड़ी, बस बस आदरणीय निश्चिंत रहिए, बस कि पल्ले पड़ी न जिंदगी, कभी आती जाती सांसों वाला क्रम लगती है, कभी खुद में ही सरगम लगी जिंदगी। कभी आती जाती सांसों वाला क्रम लगती है, कभी खुद में ही सरगम लगी जिंदगी। कभी बाबूजी की फटकार वाला सख्त स्वर, कभी माँ की गोद सी नरम लगी जिंदगी। कभी बहना का प्यार, भाई भाभी का दुलार, रिश्तों जैसी नरम गरम लगी जिंदगी। यश अपयश लाभ हानि जीवन मरण, जीती यही भाव हर दम लगी जिंदगी। इसको जैसे गढ़ना चाहा हमसे गढ़ी न जिंदगी, इतने साल जिए हम फिर भी पल्ले पड़ी न जिंदगी। बहुत बहुत आभार। आइए मैं दो बंद वो सुना देता हूँ, तमाम लोगों ने सुन रखी है, आप सब में तमाम लोगों को याद भी है। कविता का शीर्षक तिरंगा। वो तिरंगा जिसके लिए इस बुजुर्ग पीढ़ी ने बताया कि एक की छाती पर गोली लगती थी तो दूसरा उसे नहीं पकड़ता था, पहले तिरंगा पकड़ लेता था। ऐसा ना हो इसके गोली लग गई है, इसके हाथ से छूट के तिरंगा जमीन पर गिर जाए, तिरंगे का अपमान हो जाए। देश में कोई नेता मरता है, मेरे तिरंगे को झुकाया जाता है, मेरे ऐसे कवि को अच्छा नहीं लगता। मेरा स्पष्ट मानना है कोई भी व्यक्ति कितना भी आदरणीय हो सकता है, सम्मानीय हो सकता है, पूजनीय हो सकता है, लेकिन मेरे देश, मेरे हिंदुस्तान से बड़ा कतई नहीं हो सकता। छह पंक्तियां सुन लीजिए, अगर मन से आप सुन लेंगे तो शायद मैं नहीं सुना पाऊंगा। कि कितना तिरंगे को झुकाया जा चुका, कि कितना तिरंगे को झुकाया जा चुका, आजादी की कितनी सजा वो पा चुका, कितना तिरंगे को झुकाया जा चुका, आजादी की कितनी सजा वो पा चुका। कैसी संविधान की ये मजबूरी है, कैसी संविधान की ये मजबूरी है, शोक में तिरंगा झुकाना जरूरी है। खोखली प्रथा पे ये ऐलान किया जाए, मंत्री का भी बाप पर मरने दिया जाए। कहते हुए अनल रुकेगा नहीं, कहते हुए अनल रुकेगा नहीं, हाथ से तिरंगा कहीं झुकेगा नहीं। मेरा ये तिरंगा अब क्यों नहीं झुकेगा, क्यों नहीं झुकने देंगे हम लोग, क्यों नहीं झुकने देना चाहते हैं कि ये तिरंगा तो हमारी आन बान है, ये तिरंगा तो हमारी आन बान है, ये हमारी आजादी की पहचान है, ये सवा अरब जनता की छाती है, ये सवा अरब जनता की छाती है, ये हमारे शौर्य के दिए की बाती है, ये हमारे शौर्य के दिए की बाती है। कर तू ऐलान किस सोच में पड़ा, व्यक्ति नहीं होता कोई राष्ट्र से बड़ा,
ऐसे तिरंगे का कर्ज झुकेगा नहीं, बोलो ये तिरंगा अब झुकेगा नहीं, आज से तिरंगा कहीं झुके। एक पंक्ति मैंने बहुत क्रोध से लिखी, मैं उसी क्रोध से पढ़ता हूं, कोशिश करूंगा कि आज से तिरंगा कहीं झुकेगा नहीं, डोरियां पकड़ तेरी हुए जो खड़े। गलत कर रहे हैं, बस मैं आपसे इतना ही कहना चाहता हूं कि डोरियां पकड़ तेरी हुए जो खड़े, ये क्या है? ये तो हम आए हैं तो आए हैं, काव्य उठ के चले जाएंगे। लेकिन एक व्यक्ति की वजह से अगर हम हमारे पूरे मित्र भाव मन में ये भाव लेके जाएं कि यार कुछ भी रहा लेकिन कविता के साथ साथ मजाक भी चलता रहा, तो मजाक बहुत ज़रूरी है, लेकिन कविता के साथ मजाक हो जाए ये शायद ज़रूरी नहीं है। आज से तिरंगा कहीं झुकेगा नहीं, अच्छा। मेरा ये तिरंगा अब झुकेगा नहीं, डोरियां पकड़ तेरी हुए जो खड़े, डोरियां पकड़ तेरी हुए जो खड़े, क्या हो गए हैं वो आज देश से बड़े। देश है स्वतंत्र, चेतना स्वतंत्र है, फिर क्यों तिरंगा मेरा परतंत्र है, फिर क्यों तिरंगा मेरा परतंत्र है, फिर क्यों तिरंगा मेरा पर, बस अंतिम दो पंक्तियां सुन लीजिए कि फिर क्यों तिरंगा मेरा परतंत्र है। ये तिरंगा द्रौपदी का चीर नहीं है, ये तिरंगा द्रौपदी का चीर नहीं है, ये किसी के बाप की जागीर नहीं है, ये किसी के बाप की जागीर नहीं है। कोठियों में पाप की ये लुकेगा नहीं, कोठियों में पाप की ये लुकेगा नहीं, विश्व विजयी तिरंगा झुकेगा नहीं।
शिक्षा के क्षेत्र में जनपद का अग्रणी संस्थान विद्या निकेतन फार्मेसी एवं विद्या निकेतन डिग्री कॉलेज, कुतुबनगर, sitapur. सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए डी फार्मा एवं बी ए में प्रवेश के लिए शीघ्र संपर्क करें। सत्र दो हज़ार बाईस तेईस में डी फार्मा का रहा उत्कृष्ट परीक्षा फल। सभी नब्बे प्रतिशत छात्र छात्राएं प्रथम श्रेणी में हुए उत्तीर्ण। खबर आपकी, नजर हमारी, देखते रहिए eye india.